मित्रो रादे रादे आप सभी के मातापिता वा गुरूओं को हमारा चारेश पर मित्रो जहां गुरू देपताओं के गुरू हैं वहीं शुक्र दैत्ति गुरू हैं लेकिन गुरु तो गुरु ही होता है उनका उद्देश सदेव अपने अन्यायों को माग दर्शन करना है जहां गुरु जातक को आध्यात्मिक विकास करते हैं वही शुक्र जातक को भोतिक सुपस्पदा का विकास करते हैं शुक्र जिसकी चाहा आज हर इनसान को है और हो भी क्योंना शुक्र के बिना बैवब नहीं होता शुक्र लगजीरियस लाइफ के लिए अच्छा होना बहुत जरूरी है तथा वैवाहिक जीवन के लिए भी शुक्र का अच्छा होना बहुत जरूरी है शुक्र का पक्का घर साथ है यह मीन राशी में उच्च के तटा कन्या राशी में नीच के होते हैं इनका लंग सफेद चमकीला होता है तट सरीर में यह गाल और बाया हिस्सा है पशुओं में बैल वा सफेद गाय है ब्रक्षों में कपास का पौदा है आलू वा जौर भी इनके प्रवुत्त है इनका निवास इस्थान नाटग्र है सिंगाग्र है वा सईया घर है शुक्र प्रधान जातक दिखने में आकरशक होते हैं इनकी तंतर सास्त में विशेश रूची होती है तथा यह एक अच्छे जोतिशी भी होते हैं यह खेती वर पशुपालक होते हैं शुक्र प्रधान जातक जन्म से ही भाग्य साली होते हैं ऐसे जातक गरीब घर में भी जन्म लेकर अमीरी की जिन्दगी जीता है शुक्र अगर लग्ण में हो तो जातक के ग्रहस्त जीवन में उसकी पतनी के फैसले ही सरवोपड़ी होते हैं शुक्र प्रधान जातक एक अच्छे कलाकार होते हैं सिंगर होते हैं पाक सास्मन निपोर होते हैं फैशन डिजाइनर कपड़े के वेपसाई जोतिशी सिक्षक वा तांत्विक होते हैं शुक्र प्रधान जातक कला में निपोर होते हैं तथा विप्रीत लिंक के व्यक्ति इनकी तरफ सते ही आकरशित होते हैं मंगल शुक्र की युती में अगर जातक अपना चरित्र सही रखे तो वे हर जगे विजय प्राप्त करता है क्योंकि शुक्र ज्यान एश्वल है और मंगल पराक्रम और जब ज्यान वा पराक्रम का मेल होता है तो जातक सर्वत्र विजय प्राप्त करता है अगर अच्छे शुक्र पर गुरू की ड्रस्ट्री ना हो तो जातक का चरित्र से कमजोर होते हैं शुक्र चंद की युती में दोश मा को लगता है मतलब घर में साथ बहु का जगड़ा और दोश मा को लगेगा मित्रो अब बात करते हैं खराप सुक्र की खराब सुक्रवाले जातक का घर कभी साफ नहीं रहेगा सारा सामान अस्तवेस्त फैला रहेगा उसके बेटरूम में भी एक अजीब तरिके की गंद आएगी और उसमें भी सामान अस्तवेस्त रहेगा तिथा ऐसे जातक के कपड़े सही नहीं होते वो प्रैस करे हुए कपड़े नहीं पहले है या फटे वोए कपड़े पहनता है या巧श्त मतलब कपरों में भी भबयता की कमी होगी और ऐसे जातक का चरत से कमजोर होता है ऐसे जातक का भौतिक्स के लिए भौत संध्रश करना पड़ता है तथा उसका वैवाहिक जीवन भी कमजोर होता है कमजोर शुक्रवादार इंसान डियाप्टीज और हार्मोन्स की प्रॉब्लम से पेड़ित रहता है खराब शुक्र को सई करने के लिए हमें हमेशा साफ सूसरे और प्रेस की हुए कपड़े पहनने चाहिए तथा अपने घर को हमेशा साफ रखना चाहिए हमें मा लक्ष्मी की आरादना करनी चाहिए मखाने की खीर बनाकर मा लक्ष्मी का भोग लगाना चाहिए छोटी छोटी बच्चियों की सेबा करनी चाहिए उन्हें खटी मीची टौफियां बाढ़नी चाहिए तथा शुक्र से संबन्दित चीज़ें जैसे दही, चावल, चीनी, मिस्वी, सफेद कप्रा, आदि, धर्म इस्थान पर दान करनी चाहिए इस्त्रियों के ब्रती सम्मान का भाव रखना चाहिए अपने चड़ित को सही रखना चाहिए तथा अपनी पतनी को सदेब खुश रखना चाहिए